Class ninth KPK chapter name introduction to coordinate geometry और इसकी रिव्यू एक्सरसाइज नंबर नाइन को हम सॉल्व करेंगे, जिसका क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि a segment has one end point at जो उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं उसमें एक्स कोऑर्डिनेट 15 और वाई कोऑर्डिनेट 22 है and a mid point at उसका जो मिड पॉइंट है लाइन सेगमेंट का उसका एक्स कोऑर्डिनेट 5 और वाई कोऑर्डिनेट 18 है। What are the coordinates of the other end point? तो अदर एंड पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो क्या होंगे वो हमने फाइंड करने हैं, ठीक है। तो इसको अगर हम थोड़ा सा डायग्राम के थ्रू समझ लें तो हम ये बात करें कि ये एक लाइन सेगमेंट है, ठीक है, जिसका एक एंड पॉइंट जो है जैसे उन्होंने बताया भाई ये ए है और मिड पॉइंट ये एम है और जो दूसरा एंड पॉइंट है बी वो हमने फाइंड करना है। फ़र्ज़ करें उसका एक्स कोऑर्डिनेट एक्स और वाई कोऑर्डिनेट वाई है, ठीक है। तो ये हो गया ए पॉइंट, ठीक है, 15 एंड 22 ये उसके कोऑर्डिनेट्स हो गए। ये आ गया मिड पॉइंट, ठीक है, एम, जिसके कोऑर्डिनेट्स जो हैं वो 5 एंड 18 है और ये आ गया अदर एंड पॉइंट बी जिसके कोऑर्डिनेट्स हमने फाइंड करने हैं। अब ये बात जानते हैं कि जो मिड पॉइंट है ए बी का, अगर हमने mid point of A B find करना है, चले मैं इस साइड पे लिखता हूँ, तो mid point of A B के लिए, लाइन सेगमेंट ए बी के लिए हम फार्मूला क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे x two plus x one whole square whole divided by two, इसका y one plus y two divided by two, ठीक है। अब चूंकि mid point of A B हमें पता है कि वो एम है और उसके कोऑर्डिनेट्स हैं फाइव एंड एटीन, वो हम इस साइड पे लिख लेंगे। और दूसरी तरफ जो है चूंकि ए और बी के कोऑर्डिनेट्स लिखने हैं, तो ए का तो फिफ्टीन एक्स कोऑर्डिनेट और बी का एक्स कोऑर्डिनेट फाइंड करना है, तो एक्स लिख के ओवर टू लिख देंगे। इस तरह वाई कोऑर्डिनेट जो है ए का पता है हमें ट्वेंटी टू है, लेकिन बी का नहीं पता, उसको वाई लिख कर डिवाइडेड बाय टू कर देंगे, ठीक है। अब अगर दोनों को कंपेयर करें, दोनों ऑर्डर पेयर्स को, तो इनके एब्सिसा आपस में बराबर होंगे, यानी यहाँ पर अगर एक्स कोऑर्डिनेट फाइव है लेफ्ट साइड पे, तो राइट साइड पे क्या होगा, fifteen plus x divided by two होगा, ठीक है। और इसी तरह अगर वाई कोऑर्डिनेट्स को कंपेयर करें तो लेफ्ट साइड पे वाई कोऑर्डिनेट एटीन है, तो राइट साइड पे क्या है, twenty two plus y over two है, ठीक है। अब आप अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लें। सिंप्लीफाई ऐसा करें कि ये टू इधर आकर फाइव से मल्टीप्लाई होगा, टेन बन जाएगा। Ten is equal to fifteen plus x, या यूं भी हम कह सकते हैं फिफ्टीन को अगर दूसरी तरफ मूव कर दें तो टेन माइनस फिफ्टीन जो है वो किसके बराबर आएगा, एक्स के, यानी एक्स जो है वो बराबर होगा माइनस फाइव के, ठीक है, एक्स बराबर होगा माइनस फाइव के। और सेम वाई कोऑर्डिनेट्स के लिए अगर हम वर्किंग करते हैं तो वाई के लिए आप देख रहे हैं कि ये टू इधर आकर एटीन से मल्टीप्लाई होगा, थर्टी सिक्स बन जाएगा, ठीक है, जबकि इक्वल टू है किसके, ट्वेंटी टू प्लस वाई के। अब ये ट्वेंटी टू भी इधर आकर अगर माइनस कर दिया जाए थर्टी सिक्स में से, माइनस कर दें अगर हम ट्वेंटी टू, तो y की वैल्यू क्या आ रही है जी, वो आती है फोर्टीन, ठीक है। तो देयरफॉर जो बी पॉइंट है, अदर एंड पॉइंट मतलब उसका एक्स कोऑर्डिनेट माइनस फाइव आया और वाई कोऑर्डिनेट जो है वो फोर्टीन आ गया है। तो इसी के से ये प्रॉब्लम जो है वो हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम है, इसमें हमने प्रूव करना है कि जो पॉइंट्स हैं हमें चार पॉइंट्स गिवन है। ए पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं टू एंड वन, बी के हैं जीरो जीरो, सी के हैं माइनस वन एंड टू और डी के हैं one and three are the vertices of a rectangle, ठीक है। अब रेक्टेंगल में अपोजिट साइड बराबर होती हैं और कॉर्नर एंगल नाइन्टी डिग्री का होता है, ठीक है। तो उसके लिए हम सबसे पहले ए बी डिस्टेंस जो है वो फाइंड करते हैं, और ए बी डिस्टेंस फाइंड करने के लिए जो डिस्टेंस फार्मूला है वो मैं एक दफ़ा यहाँ पे लिख देता हूँ, जिसमें हम जो भी पॉइंट्स का डिस्टेंस ले रहे होते हैं उनके एक्स कोऑर्डिनेट को माइनस करते हैं, यानी उनका डिफरेंस लेते हैं और उसका होल स्क्वायर कर लेते हैं। इसी तरह जो वाई कोऑर्डिनेट्स हैं गिवन पॉइंट से उनका डिफरेंस लेके उसका होल स्क्वायर कर लेते हैं और फिर उनका जो भी सम आता है उसका अंडर रूट ले लेते हैं, तो इससे डिस्टेंस आता है, ठीक है। अब ए बी का अगर हमने डिस्टेंस फाइंड करना है तो एक्स कोऑर्डिनेट्स के डिफरेंस ले लेते हैं, जैसे टू में से जीरो माइनस करो टू आता है और टू का स्क्वायर फोर, तो यहाँ पे फोर आंसर आ जाएगा। इसी तरह वन में से जीरो माइनस करें जो कि वाई कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस, तो वन आता है और वन का स्क्वायर वन, ठीक है, यानी फोर प्लस वन कितना हो जाता है फाइव। तो हमें पता चला जो ए बी डिस्टेंस है वो कितना आ रहा है, वो अंडर रूट फाइव आ रहा है, ठीक है। इसी तरह अब हम बी से सी डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, हम एक तरतीब में चल रहे हैं, तो बी से सी डिस्टेंस के लिए हम क्या करेंगे, जो इनके एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस है, यानी माइनस वन में से अगर जीरो माइनस करो तो माइनस वन ही आएगा, और माइनस वन का स्क्वायर कितना होता है प्लस वन, तो यहाँ हम प्लस वन लिख देंगे। इसी तरह टू में से अगर आप जीरो माइनस करें टू आता है और टू का स्क्वायर फोर, तो यहाँ भी अगर आप इससे सिंप्लीफाई करें तो देखिए आंसर हमें कितना मिलता है, अंडर रूट फाइव ही मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको फाइनली लिख देंगे is equal to under root five, ठीक है। ये बी सी डिस्टेंस भी आ गया। अब हम बी से सी आए हैं, अब सी से डी आते हैं, सी डी डिस्टेंस भी कैलकुलेट कर लेते हैं कि वो कितना आ रहा है, ठीक है, और फिर इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करेंगे। तो सी डी के लिए आप वन में से अगर वन माइनस करते हैं, यानी वन में से माइनस वन को माइनस करते हैं तो प्लस वन हो जाता है, यानी वन प्लस वन हो जाता है टू, और टू का स्क्वायर आ जाएगा फोर, यानी यहाँ पे हमें आंसर मिलेगा फोर, ठीक है। तो इसको मैंने सॉल्व करके लिखा है यहाँ पे फोर, प्लस इसी तरह इनके अगर वाई कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस लें तो थ्री में से टू माइनस करो वन आता है और वन का स्क्वायर वन, तो फोर प्लस वन कितना आ जाएगा आंसर, ये भी अंडर रूट फाइव आ जाएगा, ठीक है। यानी इसका आंसर भी हमारा अंडर रूट फाइव ही आ रहा है। अब हम इससे नेक्स्ट जो डिस्टेंस है, अब डी से हमने वापस, क्योंकि क्लोज्ड शेप होती है रेक्टेंगल, तो हमने डी से वापस ए से इसको कनेक्ट करना है, तो डी ए डिस्टेंस भी फाइंड कर लेते हैं। डी ए डिस्टेंस के लिए अगर आप देखें डी का एक्स कोऑर्डिनेट वन और ए का एक्स कोऑर्डिनेट टू है, तो वन में से टू माइनस करो माइनस वन आता है और माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, तो हमें आंसर क्या मिलता है यहाँ पे प्लस वन, ठीक है। फिर प्लस करेंगे इसमें वाई कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस लेते हैं, थ्री में से वन माइनस करो टू, टू का स्क्वायर फोर, तो इसका आंसर भी अंडर रूट फाइव आता है। तो हमने एक बात नोट की कि ये जो ऑल साइड्स हैं अपोजिट्स, यानी अगर हम यूं कहें कि ये जो ए बी डिस्टेंस है और बी सी डिस्टेंस है, ठीक है, और सी डी डिस्टेंस है और डी ए डिस्टेंस है, ये सारे के सारे बराबर आ गए हैं। रेक्टेंगल में अपोजिट साइड बराबर होती हैं, इसके मतलब इसकी चारों साइड्स बराबर हैं, इसका मतलब हम ये बात कह सकते हैं यहाँ पे कि अपोजिट साइड्स आर, मतलब एक जो रिजल्ट आया हमारे पास वो ये आया कि अपोजिट साइड्स जो हैं इस इन जो इन पॉइंट्स को मिलाने से जो डायग्राम बन रही है उसकी अपोजिट साइड्स जो हैं वो क्या है, अपोजिट, अपोजिट साइड्स आर इक्वल, ठीक है, उसकी अपोजिट साइड्स इक्वल है। अब सेकंड, अ, जो हमने कंडीशन प्रूव करनी है वो ये है कि कॉर्नर एंगल नाइन्टी का है, ठीक है, तो उसके लिए हम एक डायगोनल फाइंड कर लेते हैं, यानी हम कोई भी एक डायगोनल फाइंड कर लेते हैं, चले ए को सी से कनेक्ट कर लेते हैं। तो हम डायगोनल की लेंथ को कैलकुलेट करते हैं कि वो क्या आती है। ए से सी के लिए आप जब इसका एक्स कोऑर्डिनेट माइनस वन और इसका टू सेलेक्ट करते हैं तो माइनस वन में से माइनस टू करेंगे, माइनस वन माइनस टू, ये माइनस थ्री बन जाएगा, और माइनस थ्री का जब आप स्क्वायर लेंगे तो माइनस थ्री का स्क्वायर होता है पॉजिटिव नाइन, यहाँ पे नाइन आंसर आएगा। इसी तरह टू में से आप वन माइनस करेंगे वन आता है, यानी टू माइनस वन वन, वन का स्क्वायर वन, तो आपको फाइनल आंसर यहाँ पे मिलेगा वन, ठीक है। और नाइन में अगर आप वन ऐड करें तो आपको कितना आंसर मिलता है टेन। तो हमें पता चला कि ए सी जो डिस्टेंस है वो किसके बराबर है, अंडर रूट टेन के बराबर है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, अब हमने चेक करना है कि क्या पाइथागोरस थ्योरम जो है वो अप्लाई हो सकता है इस सेंस में कि अगर जैसे ये एक रेक्टेंगल है, ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर चलें ड्रॉ करता हूँ कि अगर ये साइड रेक्टेंगल की है, ये भी है, ठीक है, यहाँ भी ये और ये इस, इस तरह से क्लोज शेप बन गई। अगर ये रेक्टेंगल है तो कॉर्नर एंगल कितना होगा, नाइन्टी का होगा, ठीक है। यानी अगर मैं ए और ये सी है, अगर इसको ज्वाइन करता हूँ तो इनको ज्वाइन करने से डायगोनल बनेगा ए को सी से, और इस पॉइंट पे जो अगर ए को मैंने सी से ज्वाइन किया तो जो ये बी पॉइंट है इस पे 90 का एंगल बनना चाहिए, मतलब कि इन दो साइड का जो स्क्वायर का सम है वो इसके बराबर आना चाहिए, ठीक है। ये चाहे स्क्वायर भी हो, चूँकि इसमें चारों साइड्स बराबर आई हैं, अगर हम इसकी डायग्राम को स्टडी करें तो इसकी डायग्राम फिर इस तरह से बनेगी कि उसमें हमने चारों साइड्स इक्वल रखनी है, ठीक है। तो फ़र्ज़ करें ये लेंथ अगर इतनी आई है तो दूसरी लेंथ भी इसी के बराबर आई है यहाँ तक, ठीक है। फिर तीसरी लेंथ भी इसी के बराबर आई है और चौथी लेंथ भी इसी के बराबर आई। तो मतलब ये स्क्वायर शेप में ऐसा होता है, वो भी रेक्टेंगल होते हैं, चूँकि तमाम स्क्वायर्स जो हैं वो रेक्टेंगल हैं, ठीक है। तो ये बात आपको याद होनी चाहिए, ये ए वर्टेक्स है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तो हम चेक करते हैं कि पाइथागोरस थ्योरम इस पर अप्लाई हो सकता है कि नहीं। तो ए सी का जो स्क्वायर है, अगर हम ए सी साइड का स्क्वायर ले लें तो वो बनता है टेन, ठीक है। इसी तरह अगर हम जो ए बी साइड है, चूँकि वो अंडर रूट फाइव आई है, इसका स्क्वायर लें तो फाइव आता है। बी सी साइड कितनी आई है, अंडर रूट फाइव, इसका स्क्वायर लें तो वो फाइव आता है, जबकि ए सी साइड के स्क्वायर का आंसर आ रहा है टेन। तो देखें इन दोनों के स्क्वायर का सम टेन आ रहा है, जो कि ए सी स्क्वायर के बराबर है। यानी हमने बात नोट की कि A B side square plus B C side square जो है वो बराबर है किसके, ए सी साइड स्क्वायर के। इट्स मीन कि ये जो ट्राइंगल हमें बनी हुई नज़र आ रही है ये राइट एंगल ट्राइंगल है और इसमें ये राइट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है। और इसमें जो राइट एंगल है वो किस वर्टेक्स पे है, एट वर्टेक्स बी, ठीक है, एट वर्टेक्स बी। तो सेम सिमिलरली हर कॉर्नर पे जो एंगल बनेगा वो 90 का बन रहा है और ऑपोजिट साइड इक्वल है, यानी ये साइड इसके बराबर है और ये साइड इसके बराबर है। तो इसका मतलब कि हेंस हम ये बात यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो गिवन पॉइंट्स हैं, यहाँ पे ये स्टेटमेंट लिख सकते हैं कि hence given points, given points form a rectangle, forms given points, बल्कि यहाँ पे यूं कर लेते हैं कि given points form a rectangle, ठीक है जी। तो इस तरीके से ये हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है और ये हमने रिजल्ट चूँकि प्रूव करना था, लास्ट में हम हेंस प्रूव लिख देंगे और ये प्रॉब्लम हमारा कंप्लीट हो जाता है, सॉल्व हो जाता है जी। नेक्स्ट प्रॉब्लम है प्रॉब्लम नंबर एट। इसमें लिखा हुआ है कि प्रूव that ये जो ए बी सी डी हैं ये चारों वर्टिसेस जो हैं वो इज अ स्क्वायर, यानी एक स्क्वायर शेप बना रहे हैं, ठीक है। जैसे हमने पिछले क्वेश्चन को सॉल्व किया सेम उसी तरीके से सॉल्व करेंगे हम इसे। हम इधर लिख देते हैं, सोल्यूशन की हेडिंग बना लेते हैं, ठीक है, और इसका सोल्यूशन फाइंड करना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम डिस्टेंस फार्मूला को रिवाइज करते हैं कि डिस्टेंस फार्मूला अगर टू पॉइंट्स के दरमियान लेना हो तो उसके लिए क्या कंसेप्ट है कि जो भी गिवन पॉइंट्स हैं उनके एक्स कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस का स्क्वायर किया जाता है, प्लस फिर इसी तरह इनके जो वाई कोऑर्डिनेट्स हैं उनके डिफरेंस का स्क्वायर किया जाता है और फिर उनको ऐड कर लिया जाता है और फिर जो आंसर आता है मतलब ऐड करने के बाद उसका स्क्वायर रूट ले लिया जाता है। तो अगर हम ए बी डिस्टेंस फाइंड करें तो वो क्या आ रहा है इस केस में, देखें ए का एक्स कोऑर्डिनेट या बी का एक्स कोऑर्डिनेट थ्री है, थ्री और ए का माइनस वन है, थ्री में से माइनस करेंगे माइनस वन को तो वो प्लस वन हो जाएगा, थ्री में वन ऐड करेंगे फोर आएगा, फोर का स्क्वायर प्लस, इसी तरह थ्री में से जीरो माइनस करें थ्री ही आएगा और इसका स्क्वायर, तो ये बनता है sixteen plus nine, sixteen plus nine और इसका सम ट्वेंटी फाइव आता है, तो ट्वेंटी फाइव अगर आप अंडर रूट लें तो फाइव आता है, यानी ए बी जो हमें डिस्टेंस मिला है वो कितना मिला है फाइव, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम बी से सी डिस्टेंस को फाइंड करें तो वो देखते हैं कितना आता है। बी से सी में हम ये करेंगे सिक्स में से थ्री माइनस करते हैं थ्री आ जाएगा, उसका स्क्वायर ले लेंगे, और माइनस वन में, में से माइनस करेंगे थ्री को तो माइनस फोर हो जाता है, माइनस फोर का स्क्वायर। इन दोनों का भी अगर हम सम करें तो ये बनता है नाइन प्लस सिक्सटीन, ठीक है, और नाइन में सिक्सटीन ऐड करें ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का अगर अंडर रूट ले लें तो फाइव आता है, यानी बी सी डिस्टेंस भी ए बी डिस्टेंस के बराबर ही आया है, ठीक है। अब हम सी ए डिस्टेंस फाइंड करते हैं, क्योंकि हम एक कंटिन्यूटी में चल रहे हैं, तो सी ए के लिए हम सी और ए डिस्टेंस ले रहे हैं, तो सिक्स में से माइनस करेंगे माइनस वन को तो प्लस वन हो जाएगा, six plus one seven, seven का स्क्वायर, ठीक है, प्लस माइनस वन और प्लस ज़ीरो, तो माइनस वन में से माइनस करेंगे ज़ीरो माइनस वन ही आएगा, माइनस वन का स्क्वायर। अब माइनस वन का स्क्वायर करें तो वो वन आ जाता है, ये आता है फोर्टी नाइन प्लस वन जो कि बनता है अंडर रूट फिफ्टी, ठीक है, स्क्वायर रूट ऑफ फिफ्टी। इससे नेक्स्ट अगर हम देखें तो आ, मतलब हमने ए सी डिस्टेंस फाइंड कर लिया है, आ, बल्कि सॉरी हमें बी से सी, अब सी से डी डिस्टेंस फाइंड करना था। चलें ए सी भी हमने फाइंड कर लिया, ये हमें हेल्प करेगा जिस वक्त हमें कॉर्नर एंगल जो है वो फाइंड करना होगा। ये चूँकि बेसिकली हमने साइड नहीं फाइंड किया, हमने डायगोनल फाइंड किया, ठीक है। इसको मैं एक बॉक्स के अंदर लिख देता हूँ यहाँ पे कि ये बेसिकली हमने जो फाइंड किया ये हमारे काम आएगा जब हमें डायगोनल की लेंथ रिक्वायर होगी, ठीक है, फॉर डायगोनल। अब हम इससे नेक्स्ट जो है सी से डी डिस्टेंस जो है वो कैलकुलेट करते हैं कि वो कितना आता है। तो सी डी के लिए टू में से सिक्स माइनस करेंगे माइनस फोर आता है, माइनस फोर का स्क्वायर कर लेंगे और प्लस इसी तरह माइनस फोर में से माइनस करेंगे तो माइनस वन को तो प्लस वन हो जाएगा, माइनस फोर में वन ऐड करें माइनस थ्री का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब इनको अगर आप ऐड करें तो ये नाइन सिक्सटीन प्लस नाइन आता है और इसका आंसर ट्वेंटी फाइव है, और ट्वेंटी फाइव का अगर आप स्क्वायर रूट लेते हैं तो आपको आंसर मिलता है फाइव, ठीक है। ये आ गया सी डी। अब आप डी ए डिस्टेंस फाइंड कर लें डी ए डिस्टेंस के लिए आप क्या करेंगे, डी ए के लिए आप टू में से माइनस करेंगे, माइनस वन को प्लस वन हो जाएगा, two plus one three, three का स्क्वायर नाइन, ठीक है। इसी तरह माइनस फोर में आप माइनस करेंगे जीरो तो वो माइनस फोर ही आएगा, माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, दोनों को ऐड करें ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का अगर आप स्क्वायर रूट लेते हैं तो ये हमें आंसर मिलता है फाइव, ठीक है। तो हमने देखा वी सी डैट, हम इधर लिखेंगे वी सी डैट कि ऑल साइड्स आर इक्वल, ठीक है, यानी A B, A B side equal है बी सी साइड के और बी सी साइड इक्वल है सी डी के और सी डी बराबर है ए डी के या डी ए के, यानी कि रेक्टेंगल सॉरी स्क्वायर के लिए अपोजिट साइड्स इक्वल होनी चाहिए, सॉरी ऑल साइड्स इक्वल होनी चाहिए, ऑल साइड्स इक्वल हैं। एंड अगर हम इसमें पाइथागोरस थ्योरम को अप्लाई करें, यानी डायगोनल हमने ए सी फाइंड किया है, अगर ए सी साइड का स्क्वायर देखा जाए तो फिर अंडर रूट फिफ्टी का स्क्वायर लें तो फिफ्टी आ जाता है, ठीक है। जबकि अगर हम चूँकि हम स्क्वायर को बनाने जा रहे हैं, ठीक है, स्क्वायर शेप कुछ इस तरह की है, फ़र्ज़ करें मैं इधर इसको रफली ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, एक रफ सी आपको डायग्राम के थ्रू समझा रहा हूँ। तो आप ये देखें, अगर ये ए वर्टेक्स है, ठीक है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, तो अगर हमने ए सी डायगोनल फाइंड किया है, ए को सी से मिला दिया है, तो बी वर्टेक्स पे 90 का एंगल कैसे प्रूव होगा कि अगर बी के सामने वाली साइड जो हाइपोटेन्यूज है इसका स्क्वायर बाकी दो साइड के स्क्वायर के सम के बराबर हो। अब ए बी साइड कितनी आई है अगर आप देखें तो फाइव आई थी, फाइव का स्क्वायर करें कितना बनता है ट्वेंटी फाइव। और आप अगर दूसरी साइड देखें जो बी सी है वो कितनी आई है फाइव, फाइव का स्क्वायर करें ट्वेंटी फाइव। अब इन दोनों का सम करें ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी फाइव, वो कितना बनता है, वो फिफ्टी बनता है। इट्स मीन के पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, ठीक है, यानी हम लिख सकते हैं कि पाइथागोरस थ्योरम जो है, Pythagoras theorem satisfied, theorem is satisfied, तो इसका मतलब कि इसका कॉर्नर एंगल जो बन रहा है बी वर्टेक्स पे वो 90 का है, सेम इसी तरह डी पे भी 90 बनेगा। तो सिमिलरली हर कोने पे मतलब हर वर्टेक्स पे 90 90 का एंगल है। इसका मतलब कि जो गिवन पॉइंट्स हैं, गिवन पॉइंट्स हम लिख सकते हैं कि forms a square, given points form a square, ठीक है। तो यही रिजल्ट हमने प्रूव करना था, लास्ट में हम लिख देंगे प्रूव्ड, ठीक है जी, लास्ट में हम यहाँ पे लिख देंगे प्रूव्ड। तो इस तरीके से ये रिजल्ट जो है हमारा प्रूव हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम हैंस प्रूव्ड भी लिख सकते हैं, सिंपल प्रूव्ड भी लिख सकते हैं। तो ये प्रॉब्लम हमने कंप्लीट कर लिया। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन आ रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन, वो मैं आपसे डिस्कस करता हूँ।
इसमें जैसे मैंने आपको बताया ना कि पैथागोरस थ्योरम आप लिख सकते हैं, तो आप एक स्टेटमेंट सी लिख दें यहाँ पर कि आपने जो बात नोट की है कि ए बी साइड का स्क्वायर जो है प्लस जो बी सी साइड का स्क्वायर है, ठीक है, वो सॉरी यहाँ पर ये इस तरह से लिख के ये बराबर है ए सी साइड के स्क्वायर के, तो ये बात मतलब प्रूव हो जाएगी कि पैथागोरस थ्योरम जो है वो प्रूव हो रहा है यहाँ पे, या वो सेटिस्फाइड हो रहा है, ठीक है ना। तो इस तरीके से एक हम प्रॉब्लम अंडरस्टैंड कर सकते हैं। जी क्वेश्चन नंबर नाइन सॉल्व करते हैं, जिसमें हमने शो करना है show that the triangle with vertices A B C is an isosceles triangle, यानी कि ये आइसोसेलेस ट्राइंगल है, यानी इसकी दो साइड्स इक्वल आएंगी और एक साइड डिफरेंट आएगी, ठीक है। तो हम लेबल कर लेते हैं इनको, पॉइंट्स को। फर्ज करें ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं और ये सी के हैं। तो हमें ट्राइंगल के तीनों साइड फाइंड करनी है, ठीक है। इसके लिए हमें ए बी डिस्टेंस भी निकालना होगा, बी सी भी और सी ए बी। तो ए बी डिस्टेंस के लिए एक्स कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस अगर देखा जाए तो सिक्स में से टू माइनस करें फोर, और फोर का स्क्वायर आता है सिक्सटीन। फाइव में से माइनस करेंगे माइनस फोर तो प्लस फोर हो जाएगा, five plus four nine, nine का स्क्वायर एटी वन। इन दोनों का ऐड करें तो ये बनता है ninety seven, under root ninety seven. ये आ गया ए बी डिस्टेंस, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम बी सी डिस्टेंस फाइंड करते हैं तो बी सी डिस्टेंस के लिए फाइव में से टू माइनस करेंगे थ्री का स्क्वायर मतलब थ्री आएगा, थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन, और माइनस वन में से माइनस करेंगे माइनस फोर को तो प्लस फोर हो जाएगा, माइनस वन में फोर ऐड करो तो आता है थ्री, थ्री का स्क्वायर आता है नाइन, तो नाइन प्लस नाइन कितना होता है अंडर रूट एटीन। इसी तरीके से सी ए डिस्टेंस भी कैलकुलेट कर लेते हैं। सी ए डिस्टेंस क्या आएगा जी, फाइव में से सिक्स माइनस करेंगे माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन आ जाएगा, और माइनस वन में से माइनस करेंगे फाइव को तो माइनस फाइव और माइनस वन माइनस सिक्स बनता है, माइनस सिक्स का स्क्वायर बनता है थर्टी सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा थर्टी सिक्स, यानी ए और सी का डिस्टेंस क्या आता है थर्टी सिक्स, तो ये आता है अंडर रूट थर्टी सेवन, ठीक है। तो हमने देखा कि ये तीनों साइड्स जो हैं वो डिफरेंट आ रही हैं, ठीक है। अगर हम इन तीनों की वैल्यूज़ को देखें तो वो आपस में बराबर नहीं आ रही हैं, ठीक है। अंडर रूट नाइन्टी सेवन का एक अलग आंसर है, अंडर रूट एटीन का अलग है, अंडर रूट थर्टी सेवन का अलग आंसर है, ठीक है। तो ये तीनों साइड्स इक्वल नहीं है। तो ये जो शो की बात की गई है यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि ये साइड्स डिफरेंट हैं, ठीक है। यानी तीनों साइड्स आपस में मुख्तलिफ आई हैं, ना ए बी साइड जो है वो बी सी साइड के बराबर है और ना ही बी सी साइड जो है वो ए सी साइड के बराबर है, तीनों डिफरेंट साइड्स आई हैं, ठीक है। इट्स मीन कि ये जो ट्राइंगल है ये कौन सी ट्राइंगल है, ये स्केलीन ट्राइंगल है, स्केलीन ट्राइंगल है, ठीक है। ये आइसोसेलेस ट्राइंगल नहीं है, ठीक है ना। तो ये हम कह सकते हैं कि जो गिवन वर्टिसेस हैं, गिवन वर्टिसेस जो हैं, वर्टिसेस फॉर्म्स या फॉर्म आ स्केलीन ट्राइंगल, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये बात हम यहाँ पर जो है लिख सकते हैं। यानी वेरिफिकेशन में हम देख सकते हैं कि ये बात ये सामने आई है कि ये आइसोसेलेस ट्राइंगल नहीं बना रहे हैं ये पॉइंट्स।